Friends, welcome to info about all government jobs. आज बात करेंगे Indian Council of Medical Research में निकली हुई पोस्टर्स के बारे में। कौन सी पोस्ट है, कितनी पोस्ट है, कहाँ इसका टेस्ट होगा, कि कैसी क्वालिफिकेशन होगी, रिटन टेस्ट कैसे होगा, सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, Last Date क्या है, जानने के लिए पूरी वीडियो को एंड तक देखिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब भी कर लिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लिए ताकि कोई भी पोस्ट जो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो बात करेंगे आज वीडियो में असिस्टेंट की पोस्ट के बारे में। ठीक है जी, ये जो पोस्ट है तो ग्रुप बी लेवल सिक्स O I C M R by P G I M E R Chandigarh, Indian Council of Medical Research की पोस्ट है। ठीक, पोस्ट नेम दोबारा बता देते हैं, असिस्टेंट की पोस्ट है, ग्रुप बी लेवल की है, लेवल सिक्स की पोस्ट है। ठीक है जी, ये पोस्ट है जो इसकी क्वालिफिकेशन वगैरह क्या क्या रहेगी, कहाँ से कब तक ऑनलाइन एप्लीकेशन होगी वो भी बताते हैं। जो टाइमलाइन स्टार्ट हो रही है सात ग्यारह दो हज़ार बीस से ऑनलाइन एप्लीकेशन इनकी स्टार्ट है। अपने के लिए अप्लाई करने के लिए जो वेबसाइट है वो P G I M E R dot E D U dot in है and P W W dot I C M R dot N I C dot in है। दोनों वेबसाइट पे आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं। ठीक है, इनका डिस्क्रिप्शन नीचे, इनका लिंक है जो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर अप्लाई करने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो हमारा टेक गुरु ना का चैनल बना हुआ है, उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस करके रखें, कमेंट ज़रूर कर दीजिए। अगर कहीं भी आपको कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट प्लीज़ कर दीजिए, अगर कमेंट नहीं करेंगे तो हमें पता नहीं चलेगा। इसके अलावा हमारे जो ग्रुप बने हुए हैं, व्हाट्सएप ग्रुप बने हैं, Telegram group बने हुए हैं, उनको भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि जो पीडीएफ के लिंक्स हैं वो आपको वहीं से प्रोवाइड हो सकें। एक एडफाई नाम की वेबसाइट पर आपको एक बार जाना पड़ेगा, स्किप ऐड करना पड़ेगा। ऐड करने के बाद आप अलो करेंगे तो जो पीडीएफ है वो डाउनलोड हो जाया करेगी। ठीक है जी, आ, थोड़ा सा हमें इंटरव्यू देना पड़ता है ताकि आपको कुछ समझ आ जाए, इसलिए वीडियो को आप पूरा देखते रहिए। डेट जो रहेगी वो रहेगी तीन दिसंबर 2020 तक। ओपनिंग डेट है इनकी एडमिट कार्ड की है जो वो इक्कीस बारह दो हज़ार बीस तक है। ठीक है, जो जो भी अप्लाई करेगा पहले आइकन प्रेस करके रखेगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखेगा, ठीक है, उनको पता लग जाएगा कब एडमिट कार्ड आएंगे। आप कमेंट करके भी हमें पूछ सकते हैं, चैनल को विजिट करते रहिए। ठीक है, जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहेगा वो रहेगा एटी मार्क्स का, वो तीन एक दो हज़ार इक्कीस को ये टेस्ट होगा। ठीक है, information about vacancies, qualification, any criteria, pay scale, application, application methodology and other terms and condition है जड़ियाँ Given the section of these guidelines, मतलब कि जो को terms and condition eligibility criteria रहेगा वो हम ये बात करते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लेते हैं, जो एस सी है, एस डी है, ई डब्ल्यू एस है, जब वुमेन है, औरत है, ई डब्ल्यू एस है, या जो कैटेगरीज है उनके लिए बारह सौ रुपये रहेगी, क्योंकि ये ग्रुप बी की पोस्ट है। इसका जो पे स्केल रहेगा वो आगे हम बताएंगे कितना पे स्केल है, ठीक है। वीडियो को देखते रहिए, बने रहिए। अदर्स के लिए पंद्रह सौ रुपये जो फीस चार्ज रहेंगे इनके। मोड ऑफ पेमेंट क्या रहेगा? मोड ऑफ पेमेंट होगा online, debit card, credit card या नेट बैंकिंग के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं दोबारा फिर से। इंपॉर्टेंट डेट जो रहेंगी इनकी है, ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होने की डेट है जो सात ग्यारह दो हज़ार बीस है, ख़त्म होने की डेट है जो तीन बारह दो हज़ार बीस है, एडमिट कार्ड की डेट है जो इक्कीस बारह दो हज़ार बीस है, रिटन टेस्ट की जो डेट है तीन एक दो हज़ार इक्कीस है। ये याद कर लीजिएगा, आप भूलिएगा नहीं। और आगे जो इम्पोर्टेंट नोट है वो रीज़न है, जब कोई पोस्टर्स को इंक्रीज़ किया जाता है, डिक्रीज किया जाता है, जब एप्लीकेशन गलत फी कर ले तो ठीक है, वो आप ध्यान से फिल करिएगा, अगर नहीं फिल करना आता तो पूछ लीजिएगा। पोस्टर्स की बात कर लेते हैं। एससी की पोस्टर्स जो रहेंगी बारह है, एसटी की रहेंगी छः, ओबीसी की इक्कीस, ईडब्ल्यूएस की आठ पोस्ट है। अनरिजर्व कैटेगरी की रहेंगी तैंतीस, पीडब्ल्यूडी मतलब कि विजुअल हैंडीकैप्ड की एक, एच एच की एक, ओ एच की एक, या इंटेलेक्चुअल की एक, V H L I V P D O H O A B L N B S पर, ये सब कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है इनको। नंबर ऑफ वैकेंसीज है जो टोटल असिस्टेंट की वो एटी रहेंगी। एब्रीविएशंस आप रीड कर लीजिएगा, one lakh affected, O A, one arm affected, L O low vision, ये कैटेगरीज हैं इनकी। तो अभी पे स्केल की बात कर लेते हैं। जो पे स्केल रहेगा वो सेवन्थ सीपीसी के अकॉर्डिंग रहेगा, सेंट्रल पे कमीशन के अकॉर्डिंग। जो इनकी सैलरी रहेगी वो पैंतीस चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक रहेगी। तो पे पे बैंड जो होगा सेकंड होगा। ग्रेड पे है जो नाइन्टी थ्री हंड्रेड से लेकर thirty four thousand eight hundred plus grade pay बयालीस सौ है। ग्रुप बी की पोस्ट अप्लाई करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इनका जो ग्रेड पे रहता है वो बयालीस सौ ग्रेड पे है। एज लिमिट इनकी रहेगी thirty years, not exceeding thirty years, ठीक है जी। अगर आप एस सी या बी सी या ओ बी सी कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी जो एज है वो बढ़ सकती है, लेकिन अदर अनरिजर्व कैटेगरी से आप जब अप्लाई कर रहे हैं तो थर्टी इयर्स के ऊपर आपकी एज नहीं होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। मिनिमम क्वालिफिकेशन जो इनकी रहेगी वो बैचलर डिग्री रहेगी, तीन साल की किसी में भी होनी चाहिए। आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। एम एस ऑफिस मतलब कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में क्या होता है, पावर पॉइंट है, जो एक्सेल है, वर्ड है, उसके बारे में आपको थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए। इसमें कहीं ये नहीं लिखा कि आपको टाइपिंग आनी चाहिए या आप टाइपिंग ठीक ठाक कर लेते हैं तो भी कोई बात चलेगा। अप्लाई ज़रूर कीजिए इस पोस्ट को, क्योंकि अगर अप्लाई नहीं कर पाएंगे तो आप मौका जाने ना दीजिए ये हाथ से, ठीक है जी। लास्ट डेट जो एप्लीकेशन की रहेगी, फिर से थर्ड थ्राइस तीसरी बार बता रहे हैं, 3/12/2020 रहेगी, क्योंकि ये बार बार वीडियो में इसलिए रिपीट करते रहते हैं क्योंकि कई बार हम क्या करते हैं लास्ट में भर देंगे, अभी तो इतना टाइम पड़ा है, 3/12 बहुत आगे बढ़ी है। मैं नहीं बोलूँगा कि आप लास्ट में भरिए, आप भरिए जब आपको टाइम लगे, ठीक है, एक दो दिन तीन दिनों में आप भर दीजिए इस पोस्ट को। As per the RRs or ICMR for the post of assistant qualify marks for written test are 50% for unreserved OBC और EWS and 40% for SCW candidate. मतलब कि अगर आप अनरिजर्व्ड कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, ओबीसी को बिलोंग करते हैं या ईडब्ल्यू को बिलोंग करते हैं, तो आपके लिए क्वालिफाई मार्क्स जो रहेंगे 50% रहेंगे। मतलब कि जो रिटन टेस्ट 80 का है, 80 में से आपको 40 नंबर लेकर आने ही आने हैं। एस सी एस टी है जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 40% है, मतलब कि 80 में से आप 80 का 40% आपको जो मार्क्स हैं वो लेकर आने हैं, ठीक है। इसलिए स्किल टेस्ट के लिए आपको बुलाया जाएगा, अदरवाइज़ आपके मार्क्स कम आ रहे हैं तो आपको स्किल टेस्ट के लिए नहीं बुलाया जाएगा। एज रिलैक्सेशन आपको पता ही है कि 5 साल है, ओबीसी की 3 साल है, पीडब्ल्यू की, की 10 साल है, ठीक है, पीडब्ल्यूडी प्लस ओबीसी की 13 साल है, पीडब्ल्यूबीडी है प्लस एससी एसटी की 15 साल है। सेंट्रल गवर्नमेंट सिविलियन एम्प्लॉयज़ के लिए जो रहेगी 5 साल 10 साल, सी ग्रुप पोस्ट्स के लिए eight plus five plus three years है। ये आप पढ़ लेना अगर आप किसी कैटेगरी में आ रहे हैं, ठीक है, वीडियो को देखते हुए। एज रिलैक्सेशन की कंडीशन मैंने आपको बता दी दी है, अगर आप फिर भी देखना चाहते हैं तो ये एनेक्सर जे वन है, एनेक्सर टू है, आप इनको देख सकते हैं। पर्सन विद बेंच मार्क्स के लिए जो कंडीशंस दी हुई हैं वो है low type of disability category, disability selected registration application form, वो इन्होंने बताया हुआ है, आप रीड कर लीजिए एक बार, इसमें कुछ ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है तो सिक्स नेक्स्ट वही है वो, ये तो हमें पता ही है कि सिटीज़न इंडिया का और या नेपाल का और भूटान का है। ज़्यादातर हम अप्लाई करते हैं जो इंडियन ही होते हैं मोस्टली, ठीक है जी। जी अभी ये मेन बात है कि जो अप्लाई कैसे करना है, वेबसाइट पर जाएंगे, वेबसाइट पर जाने से पहले आपको जो आपकी एप्लीकेशन फॉर्म है या आपकी फ़ोटोग्राफ है वो 500 के बी से मतलब 500 किलोबाइट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और जो सिग्नेचर है वो तीन के बी से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। ठीक है, अगर आपको इस चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं है कैसे अप्लाई करना है, कब अप्लाई करना है, आप कमेंट ज़रूर कर दीजिए, हम इस पर भी एक अलग से वीडियो बना देंगे अप्लाई करने की, उससे आपको थोड़ी सीख मिल जाएगी। ठीक है जी, कंप्रेस कैसे करना है, क्रॉप कैसे करना है, वो सब आप कमेंट कर दीजिए, हम एक वीडियो बनाकर आपको इसके बारे में भी बता देंगे। टेक गुरु चैनल है, उसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। ठीक है जी, ये वेबसाइट्स के नाम दोबारा दिए हुए हैं, इन वेबसाइट को आप रेगुलरली बेसिस पर विज़िट करते रहिए। अगर नहीं विज़िट करेंगे तो बेल आइकन प्रेस करके रखिए, हम चेक कर कर के वीडियो वगैरह जो भी इनका नोटिफिकेशन वगैरह आएगा वो डालते रहेंगे, आपको मालूम पड़ता रहेगा। चैनल को विज़िट करते रहिए। ठीक है, चैनल विज़िट नहीं किया होगा तो ही कोई बात नहीं, बेल आइकन प्रेस कर किया होना चाहिए। इन्होंने फोर्थ टाइम फिर बता दिया है, स्टार्ट एप्लीकेशन सात ग्यारह, लास्ट एप्लीकेशन तीन बारह और ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन तीन बारह, एडमिट कार्ड है जो इनके, वो उन्होंने बताया था कि जो रिटन टेस्ट है जो एक जनवरी है जो जनवरी twenty thousand twenty twenty one में होगा। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, क्राइटेरिया क्या रहेगा वो बता देते हैं। The examination, written examination considered in English language only, Hindi वगैरह या पंजाबी वगैरह में नहीं होगा, ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में जो रिटन टेस्ट होगा एटी मार्क्स का। उसमें सब सिलेबस क्या रहेगा अगर अभी इन्होंने डिफाइन नहीं किया है, आगे वीडियो में देखते हैं। तो रिटन टेस्ट ये देखिए इसमें आ गया रिटन टेस्ट जो 80 मिनट ड्यूरेशन का होगा, 80 मार्क्स का होगा, ईच क्वेश्चन हो वन मार्क का होगा और पॉइंट टू फाइव मार्क्स की नेगेटिव रॉन्ग आंसर मतलब कि नेगेटिव मार्किंग होगी। तो देख लेते हैं जो 80 मार्क्स के क्वेश्चन है वो किस किस बेस से होंगे। दोबारा फिर बात कर लेते हैं, fifty percent unreserved, O B C और डबल, मतलब कि अस्सी में से चालीस क्वेश्चन अगर चालीस नंबर जो लेगा वो कैंडिडेट पास माना जाएगा। चालीस और अस्सी का फोर्टी परसेंट जो एस सी एस टी के लिए। उलझिएगा मत मत क्योंकि हाफ जो मार्क्स हैं चालीस में से अस्सी में से चालीस हैं U R O B C E W के लिए और अस्सी का चालीस परसेंट, ठीक है, वो S C S T P W B D के कैटेगरी के लिए। इन्होंने एक ये बताया <coughs> कि टेस्टिमोनियल है जो ऑफलाइन एप्लीकेशन के लिए प्रिंट आउट निकालिए, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी कीजिए, प्लस टू मार्क्स जो भी अपनी क्वालिफिकेशन की है विद एक्सपीरियंस, ठीक है, और अगर सर्टिफिकेट के हैं वो उसको भी सेल्फ अटेस्ट कीजिए। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है जो वो कैंडिडेट अगर किसी वर्क वर्किंग गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट या ऑटोनोमस बॉडी में काम कर रहा है तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट उनसे लीजिए कि हमें ये जलें जाए, कोई दिक्कत नहीं है। ये सारे जो एप्लीकेशन है प्रिंट आउट एप्लीकेशन फॉर्म के साथ लगा के सेल्फ अटेस्ट कर लीजिए।
ठीक है। A notice of eligibility provision not eligible will be uploaded on the website. अगर कोई कैंडिडेट जो एलिजिबल नहीं है उसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वेबसाइट पे अपलोड नहीं किया जाएगा। ठीक है। His her result will be compiled provisionally and there called for skill test. Short listed candidate in merit list, those waiting in list, ये तो बात की बात है, आप अप्लाई तो कीजिए, अपना नंबर तो आए। एप्लीकेशन फ़ी हमने दोबारा फिर से बता दिया है कि नेट बैंकिंग थ्रू या मास्टर कार्ड के थ्रू, एम कार्ड के थ्रू, डेबिट कार्ड के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है। Online fee can be paid up to the last, ये तो बताई है कि नहीं कर सकते। सिटी सेंटर कंप्यूटर ऐप्स, अभी बात कर लेते हैं रिटन टेस्ट की। रिटन टेस्ट कौन कौन सी सिटीज़ में होगा? आगरा है, अहमदाबाद है, अम्बाला है, बेलागवी है, बेंगलुरु है, भोपाल है, भुवनेश्वर है, चंडीगढ़ है, चेन्नई है, दिल्ली एनसीआर है, देहरादून है, डिब्रूगढ़ है, गया है, गुवाहाटी है, हमीरपुर है, हैदराबाद, जबलपुर है, जलंधर, जलंधर पंजाब में आता है, चंडीगढ़ भी आप अप्लाई कर सकते हो, जोधपुर, कोलकाता, कोट्टयम, केरला, लखनऊ, मदुराई, मुंबई, नागपुर, नोएडा, पटियाला भी पंजाब में आता है, पटियाला भी आप अप्लाई कर सकते हो, पटना, पुणे, रायपुर, रांची, श्रीनगर, तिरुवनंतपुरम, वाराणसी, विजयवाड़ा। ठीक है, इन पोस्टर्स पर आप अप्लाई कर सकते हो। अभी बात कर लेते हैं ये स्कीम ऑफ टेस्ट की। ठीक है, कौन सा टेस्ट? जनरल इंटेलिजेंस जो रहेगी 20 मार्क्स की रहेगी, 20 क्वेश्चन होंगे। जनरल अवेयरनेस 20 मार्क्स की 20 क्वेश्चन, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 20 मार्क्स की 20 क्वेश्चन, जनरल इंग्लिश जो रहेगी बेसिक नॉलेज की 20 marks 20 question, total 80 minutes के 80 क्वेश्चन रहेंगे। 80 मार्क्स वेटेज होगी जो रिटन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की होगी। नेगेटिव मार्किंग जरूर है, इसलिए ध्यान से आप इसको कीजिएगा। अगर कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा तो अप्लाई टिक ना कीजिए। स्किल टेस्ट जो रहेगी will be conducted, 20% marks weightage would be given, मतलब कि essential qualification will be conducted and 20 marks weightage would be given. Skill test अलग से 20% मार्क्स रहेंगे उसके, 80% मार्क्स रिटन के आगे, 20% मार्क्स आगे स्किल टेस्ट के, टोटल 100% मार्क्स हो गए। ठीक है जी। जनरल इंटेलिजेंस ये में क्या आएगा वो इन्होंने सारा सिलेबस बताया हुआ है। ठीक है जी, ये सिलेबस आप एक बार रीड कर लीजिए, इनमें क्या क्या लिखा हुआ है। Visual memory, discrimination option, relationship concept, semantic analogy, symbolic number classification, ये सारा जो आपने करके जाना है। ठीक है जी। जनरल अवेयरनेस में क्या क्या आएगा वो इन्होंने सिलेबस बताया हुआ है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में क्या आएगा वो सिलेबस बताया हुआ है। इंग्लिश लैंग्वेज का क्या सिलेबस वो बताया है। ये जो सिलेबस है ये जो हम पीडीएफ है ये हम Telegram Channel पर डालेंगे। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से ये आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए पहले आपको एक लिंक लेके जाएगा एडफ्लाई वेबसाइट पे। एडफ्लाई पे आप स्किप ऐड पर क्लिक करेंगे। स्लिक ऐड करने के बाद अलाउ करेंगे। अलाउ करेंगे तो ये पीडीएफ खुल जाएगी, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। बस ये दो स्टेप आपको कंप्लीट करने हैं, ठीक है जी। तो बाकी ये इन्होंने बात की है कि एडमिट कार्ड के साथ आपने क्या कुछ लेकर आना है। जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे, अपनी आईडी ले आइए। ज़्यादातर पैन कार्ड है, वोटर आईडी है, आधार कार्ड है, कुछ भी ले जाइए, एक ओरिजिनल लेके जाइएगा साथ में। Document verification for the short candidate list क्या रहेंगे, वही ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स प्लस सारे डॉक्यूमेंट्स की सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ प्लस अपनी पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटोज़, ये सभी इन्होंने दिए हुए हैं। ये तो हमें पता ही है कि क्या क्या चाहिए। अगर किसी कास्ट को बिलोंग करते हो तो आप कास्ट को सर्टिफिकेट भी लेकर जा सकते हैं, लेकर जा सकते हैं, नहीं जाना ही है। सिलेक्शन प्रोसीजर वही रहेगा, एट्टी परसेंट मार्क्स जो रहेंगे रिटन टेस्ट के, ट्वेंटी परसेंट मार्क्स जो रहेंगे स्किल टेस्ट के। सिलेबस बता दिया कितने मार्क्स का रहेगा, कौन कौन से मार्क्स हो गए, नेगेटिव मार्किंग होगी, सारा कुछ बता दिया। फिर भी कुछ नहीं समझ आया तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है जी। अभी मेन मेन बातें रिजोल्यूशन टाई टाई केसेस बाद में देखी जाएगी। अगर कोई टाई रिजेक्शन वगैरह वो आप ध्यान से भरिएगा, रिजेक्शन कोई होगा ही नहीं। Penalties dis debarment of candidates for malpractice ये करेंगे, यहाँ पर ध्यान से भरिए तो ऐसा कोई जुडिक्शन क्षेत्र को तो इम्पोर्टेंट इसकी कोई बात ही नहीं रहेगी। अगर फिर भी कुछ नहीं समझ आया तो कमेंट ज़रूर कर दीजिए, ठीक है जी। Good mental body health of the candidate, ये तो आपको पता ही है कि अच्छे रहेंगे तो हम उसी कैटेगरी में ही अप्लाई करेंगे। कास्ट सर्टिफिकेट जो हमारे वो बने हुए होंगे, आप अप्लाई करते रहिए। ये वही सभी कुछ दिया हुआ है, ये लगाने की ज़रूरत नहीं है। ई डब्ल्यू एस का भी सर्टिफिकेट बना हुआ होगा, वो आप लगा दीजिए बस। एस सी बी सी का सर्टिफिकेट लगा वो ला दीजिए। हाँ, एक बात ज़रूर है, अगर आप ई डब्ल्यू एस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो रेजिडेंस सर्टिफिकेट लगाइए साथ में। अगर ओ बी सी के लिए कर रहे हैं तो उस, इस कास्ट सर्टिफिकेट के साथ रेजिडेंट सर्टिफिकेट साथ में ज़रूर लगाइएगा। और जो सर्टिफिकेट है वो एक नया लगाइए, पुराना सर्टिफिकेट मत लगाइएगा, ठीक है जी। बस यही बातें हैं। अगर फिर भी कुछ नहीं समझ आया तो कमेंट कर दीजिएगा, और फर्दर जो इन्फॉर्मेशन आती रहेगी वो हम आपको बताते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। दोबारा फिर से कहते हैं, अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, बेल आइकन प्रेस नहीं किया तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा नहीं। इसलिए हम बार बार कहते हैं कि सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस करके रखें। और पोस्टर्स भी पड़ी हुई हैं चैनल पर, चैनल को विज़िट करें, विज़िट करके देखें कि कौन-कौन सी पोस्ट पड़ी है, किस पोस्ट के आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एंड पे जो ये स्क्रीन्स दिखा रही हैं, इन स्क्रीन्स पर भी कोई वीडियो है वो वीडियो भी आप देखकर पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। ऊपर जब वीडियो चल रही थी आइकन आ रहा था, आप रिवर्स करके वीडियो को देखिए, वहाँ पर भी जो पोस्टर्स आइकन बना होगा गोल चक्कर का, उस पर क्लिक करेंगे तो पाँच छः वीडियोस आपको पोस्टर्स दिखाई देंगी। ठीक है, चैनल आइकन पर क्लिक करेंगे तो चैनल शो होगा, चैनल पर जाइए, चैनल पर देखिए कौन कौन सी पोस्टर्स पड़ी हैं तो अप्लाई कर लीजिए। ठीक है जी, ग्रुप्स को ज्वाइन कर लीजिए ताकि कोई पोस्ट के रिगार्डिंग या कोई पीडीएफ मटेरियल के रिगार्डिंग आता है तो आपको उसके साथ पहुंच आपके पास पहुंच सके। Facebook page है वो भी लाइक कर लीजिए। ज़्यादा ना बोलते हुए <laughs> वीडियो को एंड करते हैं। ठीक है जी, और पोस्टर्स के साथ और जानकारी के साथ जल्दी ही आपके साथ बने रहेंगे। तब तक के लिए बी सेफ, स्टे कनेक्टेड।